चावल के आटे का झटपट यह नाश्ता आपको बहुत पसंद आएगा। इसे बनाने में मेहनत भी कम है और सामान भी बहुत कम लगता है और ये एकदम कुरकुरा बनता है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। इसे एक बार ज़रूर आप लोग ट्राई कीजिए और आपको भी बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। चलिए देर ना किए रेसिपी शुरू करते हैं। चावल के आटे का नाश्ता बनाने के लिए एक पैन में हम डाल देते एक कप जितना पानी और गैस ऑन करके इस पानी को हम गर्म कर लेते हैं। पानी को गर्म होने के बाद यहाँ पर एक टेबलस्पून हम डाल देते हैं चिली फ्लेक्स। अगर आपके पास नहीं है तो आप यहाँ पर लाल मिर्च की पाउडर इस्तेमाल कर सकते हो। और इसी के साथ एक टेबलस्पून ज़ीरा और इसी के साथ मैंने डाल दिया सफ़ेद तिल एक टेबलस्पून और स्वाद के अनुसार नमक। नमक जितना डालने का एक ही साथ में आपको एक ही बार में डालना है। और इसी के साथ मैंने यहाँ पर हरा धनिया थोड़ा सा डाल रहा हूँ। साथ ही साथ यहाँ पर मैंने एक टेबल स्पून कुकिंग ऑयल डाल दिया। तो यहाँ पर ज़ीरा और धनिया पत्ते का इस नाश्ते में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो यहाँ पर पानी को हमने थोड़ा सा उबल आने देते हैं। देखिए पानी में यहाँ पर उबल आ गया है। यहाँ पर एक कप जितना मैंने यहाँ पर चावल की आटा लिया है। देखिए थोड़ा थोड़ा करके हम चावल को आटा को डालेंगे और चम्मच से मिक्स करते जाएंगे। ऐसे ही आपको मिक्स करके जाना है गैस का फ्लेम मीडियम रख के। तो यहाँ पर चावल की आटे के बदले आप यहाँ पर मैदे भी इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन चावल की आटा हमने यहाँ पर इस्तेमाल किया था ना, हमारा जो नाश्ता बनेगा एकदम थोड़ा सा कुरकुरापन बनेगा, प्लस यहाँ पर हमारा नाश्ता हेल्दी भी बन जाएगा। तो आप मैदे से भी बना सकते हो। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने जैसे मिलाया ना आटे में एकदम सारा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है। तो यहाँ पर एकदम डोके जैसा मैंने बना लिया है। चलते यहाँ पर अभी है उबले हुआ आलू को मैंने ग्रेटर से एकदम ग्रेट करके मिक्स कर देते हैं। तो देखिए इसे ही हमने मिक्स करना है। गैस का फ्लेम हमने बंद कर दिया। क्या है कढ़ाई जो है ना काफ़ी ज़्यादा गर्म है, इस गर्माहट की वजह से ये और थोड़ा पक जाएगा। देखिए मैंने एकदम डोके जैसा बना लिया है। तो ये देखिए अभी इसे हम पाँच मिनट ढक के रख देते हैं। देखिए पाँच मिनट बाद हम चेक कर लेते हैं। यहाँ पर ये आटा ना भाप से एकदम तोड़ा और पक गया है। देखिए सॉफ्ट हो गया है। तो चलते अब इसे एक प्लेट में निकाल देते थे। ये अभी भी काफ़ी ज़्यादा गर्म है। ये ठंडा होने के बाद हाथ लगाए तो यहाँ पर कुछ भी और डालने का ज़रूरत नहीं है, पानी वगैरह आटे में कुछ भी नहीं है। तो ये अगर चिपक रहा है ना हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा दीजिए और, और डो को एक बार और अच्छे से चिकना कर लीजिए। तो देखिए यहाँ पर डो एकदम अच्छे से सेट हो गया है। चलिए अभी हम नाश्ता बनाते हैं। तो हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगा दीजिए क्योंकि ये हाथों में चिपकता है। तो ऐसे नींबू के आकार के जैसे एक गोल लीजिए। देखिए ये मैं कैसे कर रहा हूँ आप देख के समझ सकते हो। मैंने नींबू के जैसा बना लिया, दोनों हाथ के बीच में ऐसे ही टिकिया जैसे बना लिया और ये उंगली से बीच में ऐसे ही करने का, ताकि जब हम नाश्ता बनाएंगे ना दिखने में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा।
तो यहाँ पर देखिए मैंने एक बना लिया और एक बना के दिखाऊँगी कितना प्यारा लग रहा है। देखिए सेम प्रोसेस में आपको हाथों में थोड़ा सा ऑयल लगाने का और एक नींबू के जैसे लेना है। तो लेके आपको गोल गोल बनाने का हाथ की मदद से इसे चपटा कर लेना है। तो देखिए यहाँ पर मैंने कर लिया है। एक फिंगर से आपको बीच में ऐसे ही होल कर लेना है, देखिए, ताकि दिखने में जब नाश्ता बनेगा काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगेगा। आपको जैसे बनाने का सेम वैसे ही आप बना सकते हो। यहाँ पर मैंने बना इसी तरह से हमने सारे नाश्ता को बनाकर तैयार कर लिया है और एक कप चावल के आटे से काफ़ी ज़्यादा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। चलिए अभी इसे जाके फटाफट फ्राई कर लेते हैं। अब आपको तेल गरम कर लेना है और तेल अच्छा गर्म होना चाहिए। अभी एक एक करके हम सारे नाश्ता को डाल देते हैं। तो शुरुआत में तेल काफ़ी ज़्यादा गर्म रहते हैं, नाश्ता को एक एक करके डाल देते हैं और गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रख के इस नाश्ते को फ्राई कर लेते हैं। तो यहाँ पर नाश्ता फ्राई हो गया है, देखिए कितना प्यारा लग रहा है। तो अगर गैस का फ्लेम हाई रख के फ्राई करोगे तो ये ऊपर से ब्राउन कलर हो जाएगा और अंदर से एकदम कच्चा रह जाएगा। तो देखिए चलिए नाश्ता यहाँ पर फ्राई हो गया है, चलते अभी इसे निकाल देते हैं। देखिए ये फ्राई होने के बाद और भी ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो इसी तरह से हमने दूसरे बैच को भी फ्राई कर लेते हैं। तो आपने देखा इस नाश्ता बनाना कितना आसान है और कितना झटपट बना है। और सबसे बड़ी बात, इसमें ना ज़्यादा प्रिपरेशन है और ना ज़्यादा टाइम लगता है। बहुत ही क्रिस्पी और करारा नाश्ता बनकर तैयार होती है और सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो बच्चे हो या बड़ी हो, सभी बहुत शौक से खाएंगे। ये देखिए आपको देख के पता चल रहा होगा ये कितना ज़्यादा कुरकुरा बना है। एक मैं तोड़ के यहाँ पर दिखाऊंगी और ये बहुत देर तक कुरकुरापन बने रहती है और ये बिल्कुल ऑयली भी नहीं होते। तो आज का इस रेसिपी कैसे बनी है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। तो आज का इस वीडियो यहाँ पर एंड कर रहा हूँ। रेसिपी पसंद है तो लाइक कीजिए, फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं कोई ऐसे इजी एंड टेस्टी रेसिपी लेके। तो आज के लिए बाय बाय एंड अल्लाह हाफिज़।